नमस्कार दोस्तों, मैं फिर हाजिर हुई हूँ आपके लिए एक नया वीडियो लेकर। तो देखिए दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि चैनल पर प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो आए हैं UPSC CSE Prelims में, उनका डिस्कशन हो रहा था, मतलब हम डिस्कस कर रहे थे विद एक्सप्लेनेशन, जिसमें कि हमारे प्राचीन भारत के इतिहास के जो प्रश्न हैं वो कंप्लीट हो चुके हैं। और हमने क्या किया था, हमने Modern history के प्रश्न या आधुनिक भारत के इतिहास के प्रश्न डिस्कस करने शुरू कर दिए थे। 1995 के कुछ प्रश्न हम पिछले वीडियोस में डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो पहले वो वीडियो जाकर देखिए, और अगर आपने एंशिएंट हिस्ट्री वाले सेक्शन को नहीं देखा है तो उन वीडियोस को भी आप जाकर देखिए, मैंने एक अलग से प्लेलिस्ट बना दी है। ओके, तो ये वीडियोस आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल रहने वाले हैं, क्योंकि आपने अक्सर सुना होगा टॉपर्स को कि प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन पेपर आए हैं उनको लगाना प्लस उनका एनालिसिस करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। ओके, तो आज जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो डिस्कस करने वाले हैं previous year questions of Modern history 1995। Discuss करने के पहले मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन दे देना चाहती हूँ। जैसा कि आपको पता है कि ओनली सिक्स मंथ रिमेनिंग रह गए हैं UPSC CSE 2021 के लिए। UPSC का सिलेबस बहुत ही ज़्यादा वास्ट है और आपके पास क्या है, टाइम है कम या कह सकते हैं लिमिटेड टाइम है। ट्वेंटी प्लस सब्जेक्ट्स आपको कवर करने हैं, हंड्रेड प्लस बुक्स आपको पढ़नी है। आखिर करे तो करे क्या, तो अनअकैडमी लाया है आप लोगों के लिए Ultimate GS Batches. क्या लाया है? Ultimate GS Batches लाया है, जो कि क्या है, बायलिंगुअल है। ठीक है, इसमें इंडिया के टॉप एजुकेटर्स द्वारा आपको क्लासेस प्रोवाइड कराई जाएंगी, जो कि शुरू हो रहा है कब, ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ December को ये शुरू हो रहे हैं। अब आखिर इसमें मिलने क्या क्या वाला है, तो इसमें जो मिलने वाला है वो मिलने वाला है full syllabus coverage by India top educator. यहाँ पे इंडिया के टॉप एजुकेटर्स, जैसे कि आप मृणाल सर को तो जानते ही हैं, इकोनॉमी के बेस्ट टीचर माने गए हैं, इनकी यहाँ पे क्लासेस होंगी और ऐसे ही कई इंडिया के टॉप एजुकेटर्स आपके अलग-अलग सब्जेक्ट्स को पूरा करेंगे। प्रीलिम्स टेस्ट सीरीज यहाँ पे आपको प्रोवाइड कराई जाएगी with analysis. PDF study material यहाँ पे आपको मिलने वाला है, डेडिकेटेड डाउट क्लियरिंग सेशंस आपको यहाँ पे मिलेंगे और इंटरव्यू प्रिपरेशन भी यहाँ पे आपको कराई जाएगी। बैचेस के नाम देख लेते हैं। एक बैच है ultimate GS six month batch course for prelims 2021। अगर आपने प्लान किया है 2021 में UPSC CSE देने का तो आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। एक बैच है ultimate GS 1 year batch course for UPSC CSE 2022। अगर आपने सोचा है कि 2022 में आपको एग्जाम देना है तो आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं।
अगर आपने प्लान किया है कि CSE का एग्जाम 2023 में आपको देना है, आपके पास समय बहुत ज़्यादा है, तो आप ultimate GS 2 year batch course join कर सकते हैं। ठीक है, जहां पर आप देखिए इंडिया के टॉप एजुकेटर्स द्वारा आपको क्या क्लासेस प्रोवाइड कराई जाती हैं। ओके, चलिए complete GS batch course for UPSC CSE 2023, mission 2023 जो कि बाइलिंगुअल है, लक्ष्य 2023 एक बैच है जो कि हिंदी मीडियम वाले स्टूडेंट्स के लिए है, जहां पे हिंदी में ही क्लासेस और हिंदी में ही आपको पीडीएफ्स प्रोवाइड कराई जाएंगी। एक बैच है एक्सपीडिशन 2023 जहां पे आपको इंग्लिश में ही क्लासेस और इंग्लिश में ही पीडीएफ आपको प्रोवाइड कराई जाएंगी। ये जो बैच है इंग्लिश मीडियम वाले स्टूडेंट्स के लिए है। अब आखिर मिलने क्या वाला है इसमें आपको, ये बैच भी शुरू हो रहा है 21 ऑफ December को ही। आखिर इसमें मिलने क्या वाला है, इसमें आपको मिलने वाला है full syllabus coverage by India top educators, prelims test series with analysis यहाँ पे आपको मिलने वाला है, पीडीएफ स्टडी मटेरियल यहाँ पे मिलेगा, डेडिकेटेड डाउट क्लियरिंग सेशन यहाँ पे आपको मिलेंगे और इंटरव्यू प्रिपरेशन भी यहाँ पे आपको कराई जाएगी। अगर आपने प्लान किया है UPSC CSE 2021 में देने का, तो एक 6 मंथ बैच कोर्स लाया है अनअकैडमी आपके लिए UPSC CSE Prelims, जो कि शुरू हो रहा है 21 ऑफ December को। बैचेस के नाम देख लेते हैं। मिशन 2021 जो कि क्या है, बाइलिंगुअल है, हिंदी प्लस इंग्लिश। हिंदी में आपके लेक्चर्स कवर किए जाएंगे और इंग्लिश में आपको पीडीएफ्स प्रोवाइड कराई जाएंगी। लक्ष्य 2021 ये हिंदी मीडियम वाले स्टूडेंट्स के लिए हिंदी में क्लासेस और हिंदी में पीडीएफ्स आपको प्रोवाइड कराई जाएंगी। एक्सपीडिशन 2021 ये इंग्लिश मीडियम वाले स्टूडेंट्स के लिए है, इंग्लिश में ही क्लासेस और इंग्लिश में ही पीडीएफ्स आपको प्रोवाइड कराई जाएंगी। इस बैच में भी आपको मिलेगा prelims syllabus coverage by India top educators, prelims test series with analysis, PDF study material, dedicated doubt clearing session और इंटरव्यू प्रिपरेशन यहाँ पे आपको कराई जाएगी। एक बैच आया है 2022 के लिए। अगर आपने प्लान किया है 2022 का देने का एग्जाम को, तो आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं जो कि कंप्लीट जीएस बैच कोर्स है। ये बैच भी शुरू हो रहा है 21 ऑफ December को। बैचेस के नाम देख लेते हैं। मिशन 2022 जो कि बाइलिंगुअल है, लक्ष्य 2022 जो कि हिंदी मीडियम वाले स्टूडेंट्स के लिए है, हिंदी में ही क्लासेस, हिंदी में ही पीडीएफ। एक्सपीडिशन 2022 जहाँ पे इंग्लिश में ही क्लासेस और इंग्लिश में ही पीडीएफ आपको दी जाएंगी। इस बैच में भी फुल सिलेबस कवरेज है बाय इंडिया टॉप एजुकेटर्स द्वारा। Prelims test series with analysis यहाँ पे आपको कवर करवाई जाएंगी। PDF study material, dedicated doubt clearing session और इंटरव्यू प्रिपरेशन भी यहाँ पे आपको कराई जाएगी। एक इन्फॉर्मेशन और मैं दे देना चाह रही हूँ कि जैसा कि अनअकैडमी ने एक प्लान लाया है जो कि plus plus extra benefit add करके क्या हुआ है, बना है आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन। ठीक है, आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन, इसके बहुत ही जल्द जो प्राइजेस हैं वो बढ़ने वाले हैं। तो अगर आपने इसके लिए अभी तक एनरोल नहीं किया है तो फटाफट आप अनअकैडमी ऐप को डाउनलोड कीजिए और अगर आप आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो आप SWYT10 code use करके 10% डिस्काउंट आपको यहाँ पे मिल जाएगा। ठीक है, तो देखिए आखिर ये है क्या, आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन है। इसमें आपको मिलता क्या है, connect with your personal coach. यहाँ पे आपको एक पर्सनल कोच प्रोवाइड कराया जाता है जिससे कि आप सारे डाउट्स अपने पूछ सकते हैं और ये आपकी मदद करेगा इस एग्जाम को क्लियर करने में। मेंस टेस्ट सीरीज यहाँ पे आपको प्रोवाइड कराई जाएगी with evaluation. Customize your study planner, attend study booster session, study booster sessions यहाँ पे आपको दिए जाएंगे। हाई इंटेंसिटी वर्कशॉप्स दी जाएंगी, डेली आंसर राइटिंग सेशन यहाँ पे करवाए जाएंगे और accelerate your preparation with daily content. तो अगर आप लेना चाहते हैं तो बस कोड को याद रखिएगा। अगर आपने अनअकैडमी ऐप को अभी तक डाउनलोड नहीं किया है तो फटाफट जाकर आप डाउनलोड कर लीजिए। वहाँ पे फ्री क्लासेस भी चलती रहती हैं, फ्री लाइव क्लासेस जो कि आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल रहेंगी। क्विजेस चलते रहते हैं, आप उनको भी दे सकते हैं। ऐसे ही वर्कशॉप्स चलती रहती हैं, उनको भी फ्री में एनरोल करने के लिए आप इस कोड का यूज़ कर सकते हैं, SWYT10। Code का नाम, कोड क्या है, SWYT10 है। यहाँ पे मैं लिख देती हूँ SWYT10। इस कोड का यूज़ करके आप फ्री में इन क्लासेस में एनरोल कर सकते हैं। ओके दोस्तों, और सब्सक्रिप्शन के लिए भी 10% ऑफ के लिए आप इस कोड को यूज़ कर सकते हैं। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं हमारे आज के प्रश्न। प्रश्न है, मोड़ी लिपि का प्रयोग किनके लेखों में किया जाता है? पहला वोडेयारों के, बी जमोरिनों के, सी होयसलों के, डी मराठों के। जमोरिनो, ओके, ये वर्ड मैंने गलत प्रोनाउंस कर दिया था, डी मराठों के। ओके, तो ध्यान से इसका आंसर देना। इस क्वेश्चन को मैं रखती हूँ टफ कैटेगरी का क्वेश्चन और वेरी इंपॉर्टेंट। ओके, चलिए देखते हैं आखिर इसका आंसर क्या है। हाँ, क्वेश्चन का आंसर बताने से पहले मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन दे देती हूँ कि जो Modern history सब्जेक्ट है या आधुनिक भारत का इतिहास है, ये सब्जेक्ट मोस्ट इम्पॉर्टेंट सब्जेक्ट है, चाहे वो प्रीलिम्स हो या मेंस हो। ठीक है, इस सब्जेक्ट को आपको बहुत ही अच्छे से कवर करना है क्योंकि प्रीलिम्स में इसमें से करीब 15 से 20 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ओके, तो बहुत अच्छा कर लीजिए। स्पेक्ट्रम बुक इसके लिए बेस्ट मानी गई है, आप उससे पढ़ सकते हैं। चलिए देखते हैं आखिर इसका आंसर क्या है। तो मोड़ी लिपि का जो प्रयोग है किनके लेखों में किया गया है? तो जो शिवाजी और पेशवा है उनके जो दस्तावेज हैं उनमें इस लिपि के प्रयोग को देखा गया है। ठीक है, जो इतिहासकार है उनमें ये मतभेद है कि आखिर इसका आविष्कारक कौन है। तो कुछ इतिहासकार क्या कुछ इतिहासकार कहते हैं कि जो मोडी लिपि है इसका आविष्कार शिवाजी ने किया है, और कुछ इतिहास इतिहासकार कहते हैं कि जो इस मोडी लिपि का आविष्कार किसने किया है, यादव वंश के, जो यादव वंश, यादव जो राज्य है, सॉरी यादव वंश के एक मंत्री था जिसका जो नाम था वो था इमादी, इसने किया है। कुछ लोग इमादी को मानते हैं मोडी लिपि का आविष्कारक और कुछ लोग शिवाजी को मानते हैं मोडी लिपि का आविष्कारक। ओके, तो मोडी लिपि का जो प्रयोग देखा गया है वो मराठों के लेखों में किया जाता था। ओके, मतलब D is the correct answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हुगली को बंगाल की खाड़ी में समुद्री लूटपाट के लिए किसने अड्डा बनाया था? ए पुर्तगालियों ने, बी फ्रांसीसियों ने, डी डेनमार्क वासियों ने और सॉरी सी डेनमार्क वासियों ने, डी अंग्रेजों ने। ये है आपका क्वेश्चन। इसको मैं रखती हूँ इम्पोर्टेंट कैटेगरी का क्वेश्चन, क्योंकि ये जो आ, ये जो पुर्तगालियों का आगमन हुआ था, फ्रांसीसियों का आगमन हुआ था, इसके अब प्रश्न कम पूछे जा रहे हैं। ठीक है, 2014 के बाद से ये 1995 के प्रश्न है, उस समय ऐसे प्रश्न पूछे जाते थे। ओके, इसलिए इम्पोर्टेंट है ये। और इसको मैं रखती हूँ मॉडरेट कैटेगरी का क्वेश्चन। ओके, मॉडरेट कैटेगरी का ये क्वेश्चन है, तो ध्यान से आंसर देना। तो देखिए, हुगली को बंगाल की खाड़ी में समुद्री लूटपाट के लिए किसने अड्डा बना रखा था? तो जो पुर्तगाली गवर्नर था Nino da Cunha, Nino da Cunha, उसने क्या किया था, जो हुगली क्षेत्र था उसमें समुद्री लूटपाट के लिए उसने क्या बना रखा था, इसे अड्डा बना रखा था, ताकि ये जो समुद्री जो जगह है या जो बंगाल की खाड़ी है जहाँ से समुद्री व्यापार भी किया जाता था उस रास्ते से, तो वहां पे वो अपना क्या प्रभुत्व स्थापित करना चाहता था। ओके, इसलिए उसने यहाँ पर लूटपाट को भी अलाउ कर दिया था। ओके, पर क्या हुआ था शाहजहां के काल में, एक व्यक्ति था कासिम खां, उसने क्या किया था, इस क्षेत्र पर फिर से अधिकार कर लिया था। ओके, तो जो हुगली को बंगाल की खाड़ी में समुद्री लूटपाट के लिए किसने अड्डा बनाया था? पुर्तगालियों ने, मतलब A is the correct answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फटाफट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सन 1946 में निर्मित अंतरिम सरकार में कार्यपालक परिषद के उपसभापति थे। A Jawaharlal Nehru, B doctor S Radhakrishnan, C C Rajagopalachari, D doctor Rajendra Prasad. Okay, ध्यान से इसका आंसर देना। इसको जो मैं रखती हूँ वो रखती हूँ मॉडरेट कैटेगरी का क्वेश्चन, वेरी इंपॉर्टेंट। ओके, चलिए देखते हैं आखिर इसका आंसर क्या है। तो सन 1946 में जो निर्मित अंतरिम सरकार थी उसके जो कार्यपालक परिषद के उपसभापति थे वे थे जवाहरलाल नेहरू। कौन थे? जवाहरलाल नेहरू थे। और जो श्री राजगोपालाचारी थे ये किससे रिलेटेड थे इस समय? शिक्षा, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, खाद्य और कृषि विकास। ओके, इससे ये रिलेटेड थे। तो सन 1946 में निर्मित अंतरिम सरकार में जो कार्यपालिक परिषद के उपसभापति थे वो कौन थे? जवाहरलाल नेहरू थे। मतलब A is the correct answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फटाफट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? ए जमना लाल बजाज वर्धा का सत्याग्रह आश्रम, B Dadabhai Naoroji Bombay association, C Lala Lajpat Rai Lahore का राष्ट्रीय विद्यालय, डी बाल गंगाधर तिलक सत्यशोधक समाज। बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। इसको जो मैं रखती हूँ वो रखती हूँ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट और मॉडरेट, मॉडरेट कैटेगरी का क्वेश्चन है और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ये आपका क्वेश्चन है। क्वेश्चन देखिए क्या है, बोल रहा है सही सुमेलित नहीं है, मतलब जो गलत है वो बताना है।
ओके, तो देखिए जमना लाल बजाज, वर्धा का सत्याग्रह आश्रम, तो ये बात तो बिल्कुल सही है। दादा भाई नौरोजी, बम्बई एसोसिएशन 1852, ये भी बिल्कुल सही है। लाला लाजपत राय, लाहौर का राष्ट्रीय विद्यालय, ये बात भी बिल्कुल सही है। फिर आते हैं बाल गंगाधर तिलक और सत्यशोधक समाज, ये तो बिल्कुल गलत है। सत्यशोधक समाज की जो स्थापना की थी वो की थी ज्योतिबा फूले ने। कब? 1873 में। और जो बाल गंगाधर तिलक रिलेटेड है वो रिलेटेड है गणपति उत्सव, उत्सव और होम रूल, होम रूल आंदोलन। ठीक है, तो जो ये डी है बाल गंगाधर तिलक और सत्यशोधक समाज, ये गलत है, बाकी ये सब के सब क्या है, सही है। ओके, मतलब D is the correct answer. तो दोस्तों यही था हमारा आज का वीडियो। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.